चले सोल कर लेते हैं क्लास 10 एक्रसाइस 7.2 कोशन नमबर टू और कोशन नमबर टू है अब यहाँ पर देखे इस कोशन को हम कैसे सॉल करेंगे पॉइंट आफ टॉ पॉइंट आफ टॉ पॉइंट अन गिवन लाइन सेग्मेंट विच डिवाइद इट इन्टू इक्वल पार्ट्स समझ्याएं पॉइंट आफ ट्राइसेक्शन क्या होता है अब दिखे यहाँ पर माल लिजे यह एक पॉइंट है ए और यह एक पॉइंट है बी जिनके कोईडिनेट्स दिये गया है अब इन दोनों पॉइंट से जो हमें एक लाइन सेग्मेंट मिल रही है इस लाइन सेग्मेंट पे यहाँ पे हमें दो पॉइंट्स पी और क्यू पता लगाने है जो इस लाइन सेग्मेंट को तो थ्री इक्वल पार्ट में डिवाइट करें यहाँ बहुत यह आसानी से हम सेक्शन फार्मूला का यूज करके हम पी और क्यू के कोईडिनेट्स पता कर सकते हैं ठीक है तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं Now, let P, A, B and Q, C, D are the point of trisection of line segment A, B ठीक है अब यहाँ पे P और Q के हम कोईडिनेट्स A, B और C, D माल लेते हैं Therefore, A, P is equal to P, Q is equal to Q, B यहाँ पे देखिए A, P is equal to P, Q is equal to Q, B ठीक है तो यह जो points है वो इस line segment को 1 is to 1 is to 1 के ratio में divide करेंगे Now, we can see that P divides A, B internally in 1 is to 2 ratio अब यहाँ पर देखिए point P जो है वो इस line segment को 1 is to 2 के ratio में divide कर रही है ठीक है, therefore as per section formula A is equal to M1 X2 plus M2 X1 upon M1 plus M2 अब यहाँ पर M1 है 1, M2 है 2, X1 है 4 और X2 है minus 2 तियो हो जायेगा M1 X2 plus M2 X1 अब इसको solve कर लिजे तो इसकी value आएगी 2 ठीक है Now, similarly B is equal to M1 Y2 plus M2 Y1 upon M1 plus M2 again M1 is equal to 1, M2 is equal to 2, Y1 is equal to minus 1 and Y2 is equal to minus 3 देफो M1 Y2 minus M2 Y1 यहो जाएगा 1 into minus 3 plus 2 into minus 1 upon 1 plus 2 अब इसको भी solve कर लेंगे तो इसकी value आएगी minus 5 upon 3 ठीक है तो यहाँ पर A, B की value आगई 2 and minus 5 upon 3 ठीक है तो हमें P के coordinates मिल गए उसी तरीके से हम Q के coordinates निकाल लेंगे again here Q divides AB internally into 2 is to 1 ratio तो यहाँ पर M1 हो जाएगा 2, M2 हो जाएगा 1 therefore C is equal to M1 X2 plus M2 X1 upon M1 plus M2 अब यहाँ पर देखिए X1 है 4 और X2 है minus 2 तो यह हो जाएगा 2 into minus 2 plus 1 into 4 upon 2 plus 1 इसको solve कर लिजे इसकी value आजाएगी 0 similarly D is equal to M1 Y2 plus M2 Y1 upon M1 plus M2 अब यहाँ पर M1 है 2 और M2 है 1 Y1 है minus 1 और Y2 है minus 3 तो इसमें भी हम values रख देते हैं तो यह हो जाएगा 2 into minus 3 plus 1 into minus 1 upon 2 plus 1 अब इसको solve कर लिजे तो इसकी value आएगी minus 7 upon 3 तो Q points के coordinates हो गए 0, minus 7 upon 3 therefore the points of trisections are 2, minus 5 upon 3 and 0, minus 7 upon 3 and that is our answer